हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू गवर्न्मेंट जॉब डिकोडर आज हम बात करेंगे इंप्वाटेंट बैटल्स ओफ इस्ट्री हिस्ट्री में जितने भी बैटल्स हुए थे जितने भी इंपॉर्टेंट मतलब मैंने इसको पूरा छांट छांट के निकाला है तो इसको पूरा पढ़ना अच्छे से ध्यान में रखना तो चलिए शुरू करते हैं हिस्ट्री का जो सबसे महत्वपुन बैटल में जो फर्स्ट बैटल आता है वह हमारा बैटल ऑफ हाइडस्पिस या तो बैटल ऑफ जहिलम भी बोलते हैं इसको यह हुआ था एलेक्जेंडर ग्रेड वर्सीज पॉरस यह जो हुआ था युद्ध यह हुआ था एलेक्जेंडर और पॉरस के भीच जहिलम नदी के किनारे इसलिए इसको बैटल ऑफ हुआ है प्यूम प्यूम भी बोला जाता है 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 इंधर्स पिस इसलिए क्कि जहिलम रिवर को आइंध इस यूद में जो जो एलेक्जेंडर है वो पोरस से बहुत प्रभावित हुआ था क्यूंकि उसने बहुत ही करेज दिखाया और उसके सामने अंध तक डटा रहा मतलब एक बार को तो ऐसे इस्थिदी आ गई थी कि एलेक्जेंडर जस्ट हारने वाला था लेकिन जो इतने सारे हातियों के साथ पोरस गया था जो उसका पासा उल्टा पड़ गया विलकी तो कह सकते हैं लक के वज़े से अलेक्जेंडर जीता इसलिए उसने पोरस को बहुत ही ज्यादा जिसे बोलते हैं न सम्मानित करना उसके आखों में उसके सामने रिस्पेक्ट की भाव होना थी एक पोजिशन के पहले एक पोजिशन के सामने तो यह वन ऑफ दा इंपोर्टेंट बैटल है और यह बैटल जो हुआ था यह हुआ था आपका 326 बिफोर क्राइस्ट 326 बिफोर क्राइस्ट ध्यान में रखना कभी कभार पूछा जा सकता है बात करते हैं दूसरे इंपोर्टेंट बैटल की तो वो है हमारा कलिंगा और बैटल ऑफ कलिंगा यह हुआ था असोक समराट और अनन्द नाथन के बीच इस बैटल के कारण असोक का पूरा सौभाव चेंज हो गया क्योंकि उन्होंने इतना वाइलेंस देख लिया इतना वाइलेंस इनका एकदम जिसे कहते हैं न मन परिवर्तित हो गया इसी के बाद इन्होंने बुद्धिजम को अपनाया बुद्धिजम को अपनाया किसके साथ उपगुप्त ने इनकी मदद की इसके बाद इन्होंने बुद्धिजम फॉलो करना स्टार्ट करती है बात करते हैं ये लड़ाई हुआ कब था यह लड़ाई हुआ था आपका 261 BC 261 बिफोर क्राइस्ट में डेट याद रखना कभी भी पूछा जा सकता है किसके बीच में हुआ यह पूछा जा सकता है और यह जो लेफ्ट हैंड साइड में है आपका जैसे एलेक्जेंडर वर्सिज पोरस है तो इसमें एलेक्जेंडर विनर रहा ऐसी असोख वर्सिज अनन्त नातन है यह लेफ्ट हैंड साइड में असोख है जितने भी लेफ्ट हैंड साइड में मैंने रखा है वो सारे विनर थे अब आते हैं बिफोर क्राइस्ट के बाद A.D. में जो बहुत ही महत्वपून लड़ाई थे उसमें वो मैंने छांड छांड के लिखे हैं तो इसको तो पूरा ही याद रखना हमेशा बहुत ही इंपोर्टन्ट है आ गए हम बैटल ओफ तरेन यह हुआ था हमारा पृत्वी राद चोहन और मुहम्मद गौरी पृत्वी राद चोहन और मुहम्मद गौरी कब हुआ था 1191 में 1191 में हुआ था यह इस लड़ाई में पृत्वी राद चोहन ने मुहम्मद गौरी को बुरी तरीके से हराया फिर उसको जलील किया लेकिन उसको मारा नहीं छोड़ दिया अब वहीं से पासा पल्टा भाई जब बैटल ओफ तरेन सेकिंड हुआ जस्ट एक साल बाद मुहम्मद गौरी ने अपनी पूरी सेना दुबारे से तैयार करा और उसने जो अपमान किया था पृत्वी राद चोहान ने कैसे भी सडियंत रच के जैचंद की मदद से और जैचंद के धोके से पृत्वी राद चोहान की हार हुई 1192 में 1192 में बैटल ओफ तरेन सेकिंड हुआ जिसमें मौहम्मद गौरी की वीजय प्राप्त हुई अब आता है थर्ड बैटल ओफ थर्ड बैटल जिसमें बैटल ओफ चंदावर था यह हुआ था मौहम्मद गौरी और जैचंद के बीच अब जैचंद ने तो भाई धोका दे दिया पृत्वी राद चोहान को लेकिन जैचंद के साथ भी फिर पासा उल्टा पड़ा एलप तो करी उसने अब मौहमद गौरी ने इसी को भाई ठोक दिया और यह जो लड़ाई वी थी यह वी थी ग्यारसो चोराणवे में बात आया समझ में बहुत ही महत पूर्ण बैटल है यह तो भाई पूरा वीडियो फुल देखना एक न एक कोस्चन फसना ही फसना है और आपने देखा भी होगा कि इन्हीं में से आते हैं कोस्चन मोस्त इंपोर्टन लिखा है पूरा और डे बाई डे आपका कंटेंट भी बढ़ता जा रहा grand 360 इसको रिवाइज भी करते रहें डेली हैं यह इन ऑड जाए और यह क्या देखे जाए मट इसको नोट भी निकर रहे माद इसको बाद तो सुनने ही और्टमेट ग्याद हो जाएगा क्योंकि हैबिट में आने से आपको एफट नहीं करना पड़ेगा अगर लास्ट टाइम पर आपने सुच्छा कि मैं लास्ट टाइम पर सब 24 से इससे पहले बता देता हूं मैं मुहम्मद गौरी इसके बाद वो चला गया था इसका जो एक जिसे बोलते हैं गुलाम कह सकते हैं वो कुतुबु दिन एबक वो रहे गया था यहां पर वहीं से डैली सिल्तनत का स्टार्ट हुआ इसलिए उसे उगलाम वंस भी कहा जाता है फिर लास्ट के टाइम बे जो बैटल ओफ पानी पत होगा यहां पर बाबर जो आया है यह जो है डैली सल्तनत को यहां से खतम करतेगा यह जो इबराहिम लोधी है लास्ट सासक था डैली सल्तनत का लोधी डाइनेस्टी में अब इस बैटल में भाई बाबर ने इसको बुरी तरीके से तोड़ा और हुआ कब यह 1526 में 1526 1526 में यह युद्ध हुआ बात करते हैं सेकंड बैटल की बैटल ओफ खानवा बाबर और राना सांगा इसमें राना सांगा ने अपना पूरा एफट लगाया बहुत ही बहादुरी से लड़ा लेकिन फिर भी जो बाबर का दिमाग था उसके सामने उसको हरना पड़ा बहुत ही चतुर बाबर ऐसा युद्धा था इसने जो फस्ट टैम पे इसी ने गोला वारूद का यूज किया था अपने बैटल में बहुत ही चालाकी से अपना पहले प्लैनिंग करता था उसके बाद अटेक डिफेंस अटेक इस इस दा पॉलिसी ओफ बाबर इसने राना सांगा को भी हरा दिया बैटल ओफ खानवा में कब हुआ 1527 में हुआ था इस अब बात करते हैं इसके थर्ड बैटल की बैटल ओफ चंदेरी बैटल ओफ चंदेरी हुआ बाबर और मेधनी राई के बीच इसमें भी बाबर विजय हुआ फिर एक साल बाद ये एक और युद जिती गिया 1528 में लास्ट बैटल इसका रहा बैटल ओफ घागरा इसके बीच हुआ ये बाबर और महमूद लोदी अफगान आर्मी और एक टूश्ट और बता दूँ महमूद लोदी ने ही इसको इन्वाइट किया था कि भाई आओ और ये इब्राइम लोदी को हटाओ यहां से अब देखो पासा उल्टा पड़ा महमूद लोदी को भी इसने भर दिया भई इसको भी हरा दिया मतलब चार साल में चार बैटल जीता है कंटीनियू बहुत ही चालाक चतुर जिसे बोलते हैं और यहीं से इसने मुगल वंस का नीव रख दिया वाइबावर में अकेले दंपेस बंदे ने एस तैस कर दी पूरे यह मतलब बंदा एक तरब बागी सब एक तरब इस हिसाब से हो रहा था मतलब इसकी ऐसे युद्ध कला थी युद्ध नीती थी कि अच्छे अच्छे पराजित हो जाते थे इसके सामने में अब यहीं से मुगल बंस की भाई नीव रखी चलते हैं आगे इसका बेटा था हमायू और इसका जो फर्स्ट बैटल हुआ इसके बेटे का हमायू का यह हुआ बैटल ओफ चौसा इसके विरुद हुआ भाई सेरसासूरी लेकिन भाई सेरसासूरी ने तो इसको तोड़ दि बुरी तरीके से कब हुआ 1539 बहुत बारी कोच्चन पूछा गया है बहुत इंपोर्टेंट सारे के सारे इंपोर्टेंट है इसमें एक भी युद्ध आप मिस नहीं कर सकते हो सेरसा सूरी और हमायू के बीच इसमें भाई सेरसा सूरी ने बुरी तरीके से इसको पराजित किया फिर अगले साल फिर से इसके साथ बैटल हुआ हमायू के साथ और सेरसा सुरी ने इस बार तो हमायू को 921 करवा दिया बाई ये चला गया बाग गया ये इंडिया छोड़ के समझे नौर्थ वेस्टन में चला गया ये ऐसा बुरी तरीके सहरा है इसको बैटल ऑफ कन्नोज या बिलिग्राम भी बोलते हैं इसको दोनों किसी भी नाम से आ सकता है घुच्चन ये कब हुआ पंदरव सो चालिस में अगले साल फिर से तोड़ दिया इसको इसरा बैटल हुआ सेर्शासूरी का बैटल ऑफ कालिंगर कालिंजर बोल सकते हैं सेर्शासूरी और कीरतár सिंग के बीच घशचन ये 545 में इस युद में भी सेर्शासूरी ने कीरत्र्ट सिंग को दूल चटा दियंग Condh अब भाई, जब ये सेर्सासूरी का देहान तो गया, हमायू को भाईं पता पढ़ गया, कि बन्दा गया हो बतला हमायू गी बहुत ही फटती थी सेर्सासूरी से इसको पता पढ़ गया, अब इसी के वंसे सिकंदर सासूरी था सेर सासूरी के ही वंसे तो हमायू भाई कैसे भी करके सिकंदर सासूरी से जीत गया इसको बोलते हैं बैटल ओफ सरहिंद 1555 लेकिन यहाँ पर हमायू की भाई हिम्मत की दाप देनी पड़ेगी वो वापस लोट के फिर आया फिर अपना सेना तयार किया और फिर जागे फिर इसको तहस नहस किया और फिर मुगल वंस का दुबारा से यहीं से नीव स्टार्ट हो गया कितने मोड आ रहे हैं मुगल वंस में पहले बाबर ने तो एक तरफा वाई हराया सबको उसके बाद जब इसका बेटा वो हमाईव इसको सेर सासूरी ने तोड़ दिया फिर खड़ा हुआ बंदा फिर दुबारा आया फिर जीत गिया फिर एक और टूस्ट होता है ये बंदा निकल लिया उपर और इसका जो बेटा था अकबर वो जश्ट बार तेरह साल का था अब जो अकबर था उसको किस से युद्ध लड़ना पड़ा ग्रेट राजा भाई बैटल ऑफ पानिपत सेकेंड मतलब पूरा हिष्ट्री यहां से चेंज हो गिया अकबर और हेमचंद्र जिसे हेमू भी बोलते हैं हेमचंद्र ऐसा राजा ऐसा योद्धा जितना तारिफ कि अजय कम है कहा जाता है ऐसा हिष्ट्री के उसमें कि मतलब हेमचंद्र एकदम ओल्मोस्ट विनर है मतलब जीत गया है एकदम से लेकिन एंड मोके पे अब किसका तीर आके उसके आँखों में लग जाता है जैसे आप जो आपका लीडर है जो में बंदा है वही गिर गिया तो पूरी सेना भाई गिर जाती है इस तो इसको अनफॉर्चुनेट बोलेंगे भाई इतना अनफॉर्चुनेट सायदी को हुआ होगा इतिहास में हुआ कब था सब्सक्राइब देट यह वाला तो जरूर्याद रखना भाई सेकंड बैटल ऑफ पानीपत मतलब पानीपत के जितने भी बैटल हुए है उसने पूरा हिस्ट्री चेंज गिया है बाबर आया बायचांस अगर बाबर वहीं हार जाता तो क्या पता उसकी उम्मत ही नहीं होती दुबार आने की वहीं से मुगल वन्स का स्थापना हुआ मुगल वन्स चला भाई 200 सालों तक यहां पर भी एक पर मारा जा सकता था तेरा साल का ही था इसके साथ एक खान बाबा रहता था उसी ने एक तरीके से वहीं लड़ रहा था यह जस्ट एक उपादी में था उस टा बट भाई किस्मत थी बंदे की जीती गया अब इस डेड़ फुट्ते ने इतना कमाल किया है आगे जाके अकबर आयट नाटाई साथ है इस बंदे ने मतलब जितने भी हिंदू थे राजपूद्ध सबको अपने साइड कर लिया इससे पता था कि भाई बहुत पावरेंड में इनसे अगेंस्ट में जाके मतलब जीतना मुस्किला पूरे भारत बगपजा तो नहीं किया जा सकता है दिमाग लगाया भाई दोस्ति करना स्टार् केला महाराना पृताप इस बंदे के खिलाफ रहा अगेंस्ट रहा हमेशा इसको परिसान करता रहा कभी छापे मारी यूद से कभी किसी से तो भाई हल्दी घाटी की लड़ाई छड़ गई महाराना पृताप भाई साथ आठ फुट का बंदा कहां ये नाटा सा लेकिन इसकी भाई सेना मजबूत थी महाराना पृताप की सेना कमजोर हो गई थी क्योंकि जो आदे राजपूत्ते वो इसके साथ में ही थी बात ये हो गई और एक नंबर का चलाक ये अकबर मजब अब ऐसा नीती अपनाया कि सबको अपने सैड किया लेकिन ये अकेला डटा रहा महाराना पृताप ने भाई पूरा दिखा दिया जितना विजोर दिखाना था तब भी इसको हार नहीं पढ़ावाई और ये हुआ का 1576 में 1576 में हुआ ये कांड लेकिन जो चेंज हुआ पूरा हिस्ट्री वो ये वाड़ा है सीन 1556 पूरा हार चुका था ये पताने क्या किसमत लेके आया था जो ये जीत गया भाई बैटल अब असीर गड़ ये जेस्ट पूछ लेंगे मेरन बाद दूर के बीच वार अकबर के बीच में हुआ तो इसको भी याद रखना 1601 में हुआ था ठीक है भाई अब तो ये अकबर का तो भाई हो गया काम अब जो और इंपोर्टेंट बैटल आया वो आया भाई अंग्रेजों के खिलाफ जो इंपोर्टेंट हिस्ट्री बैटल हुए बागे बीच में बहुत सारे हुए बैटल ओफ पानीपत वो गया थर्ढ भी होगा अभी वो अंग्रेजों के टाइम जब आने वाला था उसी टाइम पर हुआ है वो भी जो थर्ढ बैतल ओफ पानीपत है न वो भी हिस्ट्री चेंजर हुए हा 있습니다, हिस्ट्री चेंज हो सकता था अगर हुआ जीतता तो देखते हैं उसको आगे भी बैटल ओफ प्लासी लॉड क्लाइब वर्सिस राजुद दौला बहुत थी ये भी अंग्रेच एक नम्मर के चलाक इंसान साले फूट करते थे और फिर राज करते थे इसने क्या किया जो मीर कासिम था इन सब से अबाई सपोर्ट ले लिया इनको बना दिया कि मैं तेरे को राजा घुशित कर दूंगा तु मेरा साइड दे इसको हराने के लिए अबाई साइड दिया इसने हार आ गया बाई से राजुद दौला हुआ कि हुआ कभी बैटल ओफ प्लासी बहुत इंपोर्टन बैटल हमेशा पूछाई जाता है 1757 में हुआ था ये डेट अक्सरी डेट पूछ लेते हैं किसके बीच हुआ कौन जीता ठीक है याद रखना बैटल ऑफ वांडिवस बिटेस और फ्रेंच के विरुद हुआ था फ्रेंच को यहां से भगा दिया वाई बिटेसर उन्हें 1760 में 1760 में अब बात करते हैं थर्ड बैटल ऑफ पानी बद भाई साब पूरा हिश्ट्री चेंज हो जाता अगर इधर कुछ अलग इस रिचल्ट मिलता तो अहमद साब दाली और मराथा इसको भी बोलेंगे भाई unfortunate कैसे यूँकि मराथा जो है वो हरे किस वज़े से जो फूड की सौर्टेज हुई वहां पर यूँकि यह गए मराथा से महाराष्ट्रा होते हुए गए पानी पत नौर्थ की तरप फिर जो बैटल होने वाला था वो दो दिन और डिले हो गया इनका खाना सोर्टेज हुआ फूड सोर्टेज हुआ कम जोर पड़ना श्टार्ट हुए इस वज़े से यह इनकी हार हुई नहीं तो यहां पे भी पूरा गेम चेंज हो सकता था बाई चांस अगर मराथा जीतता तो क्या पता यह ब्रिटिस का राज हुई न पाता क्योंकि मराथा ही एंपायर था उस टाइम पे सित्रो सो साठ और उसके आसपास में मराथा बहुत ही मजबूत था वाई अगर वहां से जीत जाता यह तो साइद यह ब्रिटिसर को भगा देते लात मार के लेकिन सब किस्मत की बात है जीत गे साले मराथा की हार हुई बैटल ओफ पानिपत थर्ड बहुत ही इंपोर्टेंट यार सत्रों सो एक सट में हुआ मुवी भी आ चुकी है इसके उपर देख सकते हुआ है बैटल ओफ बक्सर बिटेस हैक्टर मुन्रो और मीर कासिम और स्थालम मीर कासिम को भी तोड़ दिया ना इधर आगे बक्सर में बक्सर की जुलड़ आई गें 1764 में और सपोर्ट करू यही होता है वाईनका जैचंद ने उसको सपोर्ट करा मुम्मद गोरी को तो उसने तोड़ा अदला भी न उन्हें हिस्टरी से भी नहीं सिखा अपने तो वही है भाई अलग बंदा आ रहा है दूसरे देश का और वो तोड़ के चले जा रहा है में गजा भालता भाई लेकिन बहुत बार पूछा जा चुका है इसका डेट भी पूछा गया है किसके बीच में हुआ था है हेक्टर म द्यान रखना पूरी तरीगे से इस में से एक भी स्किप नि करना है पूरा ध्यान से जितना निचोड था मैंने सब निकालके एक घंटा का रिसर्च करके कि भाई कौन कौन से बहुत ही महत्पुन इंपॉर्टेंट है कचरानी देना है मुझे वह मैंने कंटेंट दिया इस इंपॉर्टेंट बैटलस अफ इस्ट्री बैटल उफ जैलम अलेक्षेंडर वर्सीचपोरस अलेक्षेंडर विनरलाह 326 B.C. में हुआ बैटल अफ कलिगा आशोग और आनननतनाथन 261 B.C. में हुआ बैटल फ तरेन के पिथवीराब चौहान और महुम्मद गौरीक्ष तर इसमें मुहम्मद गोरी जीता 1192 में हुआ बैटल ऑफ चंदावर मुहम्मद गोरी और जैचंद 1194 में हुआ ये जिसमें मुहम्मद गोरी विजय रहा अब बात करते हैं फस्ट बैटल ऑफ पानिपत की तो वो बाबर और इबराहिम लोदी के बीच हुआ 1526 में बाबर जीत गिया बैटल ऑफ खानवा बाबर और राना सांगा 1527 में हुआ इसमें भी बाबर जीता बैटल ऑफ चंदेरी बाबर और मैदिनी राई 1528 में इसमें भी बाबर जीता बैटल ऑफ घागरा बाबर वरसेज महमूद लोदी अफगान आर्मी का बंदा 1529 में हुआ बाबर जीत गिया फिरसे बैटल ऑफ चौसा सेरसा सूरी और हमायू के बीच में हुआ 1549 में सेरसा सूरी जीत गिया बैटल ऑफ कन्योज या बिलगराम भी बोलते हैं सेरसा सूरी और हमायू के बीच में 1540 में हुआ सेरसा सूरी फिरसे जीत गिया battle of Kalenger सेरसासूरी और कीरत सिंग 1545 में हुआ इसमें भी सेरसासूरी जीत गया अब बात करते हैं battle of सरहिंद की बहुत बार पुछा गया है हमायू और सिकंदर सासूरी के बीच में 1555 में हुआ हमायू जीत गया वह battle of पानीपत अकबर और हेमू के बीच में हुआ अकबर जीता पंदरसो चपन में हुआ ये Battle of Haldigati 1576 अकबर और महाराना प्रताफ Battle of Asirgad, अकबर और मेरन बहादूर 1601 में हुआ अकबर जीत गया Battle of Plassey, Lord Clive और सिराजुत दौला 1757 में हुआ, बिटेस जीत गया इदर Battle of Vondivus, बिटेस और फ्रेंच के बीच में 1760 में हुआ, इसमें भी बिटेस जीता Battle of Panipat, थर्ड Battle of Panipat अहमत साअबदाली और मराथा के बीच में अहमत साबदाली जीता 1761 में हुआ बई Battle of Buxer, बिटेस हेक्टर मुन्रो और मीर कासिम और सहालं, दोनों मिलके लड़े थे लेकिन हार गई 1764 में हुआ, इस वीडियो को जादा सा जादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सेयर करें, इतनी महानत भाई कर रहा हूं तुम सब लोगों के लिए, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करता गोई पैसे तो लगते नहीं है, सब्सक्राइब कर दो, और सेयर करो भाई दबा के जितना हो सके, इतने बड़िया बड़िया कंटेंट दे रहा हूं यार, बना बना के, अभी और आते रहेंगे, आते रहेंगे, जुड़ते रहेंगे तो, यह है कि टच में रहना है, और डेली ब जियान मेरों को उसे दो तीन बार वीडियो देखो, अपने आप याद होगा, उसने बड़िया से समझाया यार, अंट्रेस्टिंग के साथ, अपने लीमन लाइंग में, तो थैंक्यू, टेक केर बाई, जैहिंद,